बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Today our topic is replication process. तो आज हमने डिस्कस करना है कि replication का प्रोसेस कैसे होता है, replication कैसे होती है, क्योंकि हमने प्रीवियस लेक्चर में बात की थी कि डीएनए रेप्लिकेट करता है, replication करता है। तो डीएनए की कॉपीज़ कैसे बनती है वो आज हमने इस लेक्चर में डिस्कस करना है। तो dna replication जब होती है तो इसमें तीन फेजेस होते हैं। एक होता है initiation phase, second one is in extension और पोलीमराइजेशन फेज, और third one is termination phase. तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं इनिशिएशन फेज़ को। तो इसमें हमारे पास दो चीज़ें बनती हैं, एक बनता है replication bubble बनता है और दूसरा replication fork बनता है। तो जब डीएनए रेप्लिकेट करने लगता है तो ये नहीं है कि जहाँ से डीएनए का दिल करेगा वहाँ से replication स्टार्ट हो जाएगी। डीएनए पे स्पेसिफिक साइट्स होती हैं, स्पेसिफिक ओरिजिन होता है, वहाँ से dna replication जो है वो स्टार्ट होती है। फॉर एग्जांपल आपको ये एक स्पेसिफिक साइट है, यहाँ से भी replication हो सकती है, ये एक स्पेसिफिक साइट है, यहाँ पे भी replication होती है। स्पेसिफिक साइट में होता क्या है, यहाँ पे खास न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होता है, वहाँ से फिर replication स्टार्ट होना शुरू हो जाती है। तो इस वजह से हम कहते हैं कि डीएनए पे क्या है, ये जो रीजन है, ये रीजन है, इसको हम क्या बोलेंगे ओरिजिन ऑफ replication, मीन कि यहाँ से replication स्टार्ट होगी। तो हमने बात की कि दो चीज़ें बनेंगी, replication bubble बनेगा और replication fork बनेगा। अब फॉर एग्जांपल ये है ओरिजिन ऑफ replication। अब यहाँ से क्या होगा, ये unzip होगा। तो सबसे पहले डीएनए जायरेज एंजाइम आता है जिसे हम टोपोआइसोमरेज कहते हैं। ये क्या करेगा, क्योंकि हमने बात किया डीएनए क्या होता है, वो टर्न्स की फॉर्म में होता है, हेलिक्स की फॉर्म में होता है। तो ये क्या करेगा, इन टर्न्स को ओपन करेगा, मीन के स्पायरल लैडर को ओपन करेगा इनटू स्ट्रेट लैडर। मीन के ये स्पायरल थी, अब क्या करेगा, इसको सीधा सीधा ले आएगा, स्ट्रेट ले आएगा। तो जब ये स्ट्रेट होगा तब इसे हम क्या बोलेंगे, replication bubble. तो यहाँ पे क्या बन गया, replication bubble. एक बात हमने प्रूव कर दी कि replication bubble बन गया। इसके बाद सेकंड आता है आपके पास डीएनए हेलिकेज। डीएनए हेलिकेज एंजाइम क्या करेगा, क्योंकि हमने बात की थी कि जब आपके पास दो न्यूक्लियोटाइड्स आपस में जुड़ते हैं वो किसके थ्रू जुड़ते हैं, वो हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू जुड़ते हैं। तो डीएनए लाइकेज क्या करेगा, इनके जो न्यूक्लियोटाइड ये दोनों स्ट्रैंड आपस में जुड़े हुए किसके थ्रू जुड़े हुए, हाइड्रोजन बॉन्ड। तो इन हाइड्रोजन बॉन्ड को ब्रेक करेगा। तो डीएनए हेलिकेज ने क्या किया, इन हाइड्रोजन बॉन्ड को आपस में ब्रेक किया, तो जो दोनों स्ट्रैंड थे ये क्या हो गए, सेपरेट हो गए और ये फिर एक्ट करेंगे एज अ टेम्पलेट। तो हम ये कह सकते हैं कि जो डीएनए हेलिकेज है ये क्या करेगा, ये जिप की तरह एक्ट करेगा, मीन के पहले जिप बंद थी, अब उसको क्या कर देगा, ओपन कर देगा। तो अब ये जो कॉर्नर बने इनको हमने क्या नाम दिया, replication fork. For example this, ये आपके पास दो स्ट्रैंड बने, ठीक है, दो स्ट्रैंड unzip हो गए, दो स्ट्रैंड जब unzip हुए तो ये जो कॉर्नर है ये क्या है, ये replication fork है, ठीक है। ये जो दोनों कॉर्नर बने ये क्या बने, replication fork बने। और अब ये दोनों स्ट्रैंड क्या करेंगे, एक्ट करेंगे एज अ टेम्पलेट, मीन के सांचे के तौर पे एक्ट करेंगे। अब जब ये दो स्ट्रैंड बने, अब ये दो स्ट्रैंड आपस में जुड़ ना जाएं, ठीक है, ये दो स्ट्रैंड आपस में दोबारा से रीजॉइन ना हो जाएं या फिर रीयूनियन ना हो जाए, तो इससे बचने के लिए हम यहाँ पे क्या लगता है, एस एस बी, ठीक है, मीन के सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन लगती है। ये जो आपको ब्लैक और red, red colour mix colour नजर आ रहा है, ये यहाँ पे लग जाता है replication fork की जगह, ठीक है। मीन के यहाँ पे आपके पास ये क्या था, replication fork का फोर्क था। अब ये आपस में दोबारा से जुड़ ना जाए दोनों स्ट्रैंड, तो यहाँ पे क्या होगा, आके सिंगल बाइंडिंग प्रोटीन लग जाएगी, ठीक है, सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन लगेगी ताकि ये जो replication, अ, स्ट्रैंड थे ये आपस में दोबारा से जुड़े ना। तो सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन यहाँ पे लगेगी to prevent the, to prevent from rejoining और रीयूनियन ऑफ स्ट्रैंड, ताकि ये दोनों स्ट्रैंड आपस में दोबारा से जुड़े ना या फिर रीयूनियन ना हो। तो वहाँ तक हो गया, इनिशिएशन फेज कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट फेज आ जाता है एक्सटेंशन फेज और पॉलीमराइजेशन फेज, ठीक है। तो इसमें एक्सटेंशन फेज और पॉलीमराइजेशन फेज में क्या होता है कि नया स्ट्रैंड बनता है, ठीक है। जो हमारे पास टेम्पलेट स्ट्रैंड आया था उसको वो देख के क्या बनेगा, नया स्ट्रैंड बनेगा। किसकी हेल्प से, एंजाइम्स की हेल्प से, और वो एंजाइम्स क्या कहलाएगा, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम कहलाएगा, ठीक है। एक्सटेंशन और पॉलीमराइजेशन फेज में क्या होगा कि नया स्ट्रैंड बनेगा along the template strand with the help of DNA polymerase, ये एंजाइम है। अब डीएनए पॉलीमरेज तीन तरह के होते हैं, एक होता है डीएनए पॉलीमरेज वन, डीएनए पॉलीमरेज टू, डीएनए पॉलीमरेज थ्री। अब डीएनए पॉलीमरेज का वन का फंक्शन क्या है, डीएनए पॉलीमरेज वन का फंक्शन ये है कि यह क्या करता है, हेल्प इन टर्मिनेशन, क्योंकि जब replication होगी तो उसको स्टॉप भी तो करना है, तो स्टॉप कौन करेगा, वो DNA replication, sorry DNA polymerase one replication को स्टॉप करेगा। तो इस वजह से हम कहते हैं कि डीएनए पॉलीमरेज, पॉलीमरेज वन क्या करेगा, हेल्प इन टर्मिनेशन, मीन के ये क्या करेगा, replication को स्टॉप करवाएगा। Second one is DNA polymerase two. तो डीएनए पॉलीमरेज टू क्या करता है, रिपेयरिंग ऑफ डैमेज डीएनए, क्योंकि ड्यूरिंग लाइफ हमारा डीएनए डैमेज भी हो सकता है तो हमें पता भी नहीं चलता, तो उसको रिपेयर कौन करता है, वो करता है डीएनए पॉलीमरेज टू काम करता है ये। तीसरा आ जाता है डीएनए पॉलीमरेज थ्री। डीएनए पॉलीमरेज थ्री ये मेन एंजाइम है जो कि नए स्ट्रैंड को बनाएगा, ठीक है। Main enzyme that synthesize new strand, ये क्या करेगा, मेन एंजाइम है जो नए स्ट्रैंड को बनाएगा। एक तो काम इसका ये है, दूसरा काम इसका ये क्या करेगा, प्रूफ रीडिंग करेगा। प्रूफ रीडिंग से मुराद कि जब नया स्ट्रैंड बनेगा तो उसमें न्यूक्लियोटाइड्स ऐड हो रही होंगी, तो ये देखेगा आया सही वाली न्यूक्लियोटाइड ऐड हुई है या फिर रॉन्ग न्यूक्लियोटाइड ऐड हुई है, तो ये क्या करेगा, उसको रीड करेगा। तो इसको हम क्या बोलेंगे, प्रूफ रीडिंग बोलेंगे। तो ये काम कौन करते हैं, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम काम करता है। अब जब ये हो गया हमारे पास, अब उसको मैंने जो अब एक मिनट, ये चीज़ थी, ठीक है, अब इसको हमने खोल के यहाँ पे लिख लिया ऐसे। अच्छा जी, तो जब replication होती है तो दो तरह के स्ट्रैंड बनते हैं, एक बनता है लीडिंग स्ट्रैंड और एक बनता है लैगिंग स्ट्रैंड। लीडिंग स्ट्रैंड कैसे बनता है, लीडिंग स्ट्रैंड कंटिन्यूस मैनर में बनेगा, मीन के लगातार बनता जाएगा और वो बनेगा टुवर्ड द replication fork, ठीक है। ये जो कॉर्नर था इसको हमने नाम क्या दिया था, replication fork का नाम दिया था। तो वो बनता जाएगा, कंटिन्यूसली बनता जाएगा और replication fork की तरफ बनेगा, उसे हम क्या बोलेंगे, लीडिंग स्ट्रैंड बोलेंगे। क्लियर। इसके बाद लैगिंग स्ट्रैंड, लैगिंग स्ट्रैंड क्या करेगा, वो एक तो away from the replication fork, वो इस डायरेक्शन में बनेगा, इस डायरेक्शन में। एक तो वो बनेगा away from the replication fork और दूसरा वो क्या बनेगा, फ्रैगमेंट्स की फॉर्म में, मीन के छोटे छोटे से पीसीस, छोटे छोटे टुकड़ों की फॉर्म में बनेगा। तो उसे हम क्या बोलेंगे, lagging strand. Lagging strand away from the replication fork बनेगा और दूसरा डिसकंटिन्यूस मैनर में मीन के छोटे छोटे से फ्रैगमेंट की पीसेस की फॉर्म में बनेगा और उन फ्रैगमेंट्स को हम नाम क्या देते हैं, ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स। ठीक है, अब ये लीडिंग और लैगिंग स्ट्रैंड बनते कैसे वो हम देखते हैं। तो दोबारा से हमने इसको यहाँ पे ड्रॉ कर लिया। अब ये कौन से वाला स्ट्रैंड था, टेम्पलेट स्ट्रैंड था। ठीक है, अब इसी को देख के नया स्ट्रैंड बनेगा और एक ही डायरेक्शन थी फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम और दूसरी की थी five prime to three prime. अब डीएनए पॉलीमरेज हमने कहा था डीएनए पॉलीमरेज थ्री ये सारा काम करता है, वो मेन एंजाइम है। अब डीएनए पॉलीमरेज हमेशा जब नया स्ट्रैंड बनाएगा वो किसकी डायरेक्शन में बनाएगा, five prime to three prime बनेगा। ठीक है, जो नया स्ट्रैंड बनेगा वो किस फॉर्म में, किस डायरेक्शन में बनेगा, वो five prime to three prime direction में बनेगा। एक तो ये क्या, दूसरा डीएनए पॉलीमरेज को काम करने के लिए, मतलब इनिशिएशन, replication स्टार्ट करने के लिए प्राइमर की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो डीएनए पॉलीमरेज रिक्वायर्ड प्राइमर, तो इसको क्या पड़ेगी, डीएनए को replication स्टार्ट करने के लिए नया स्ट्रैंड बनाने के लिए प्राइमर की ज़रूरत पड़ेगी। अब प्राइमर क्या है, प्राइमर बेसिकली स्मॉल फ्रैगमेंट है आरएनए का। ठीक है, इनको आरएनए पॉलीमरेज आके ये क्या करता है, ये फ्रैगमेंट बना देता है, हमें प्राइमर बना के देता है। अब जैसे ये नया स्ट्रैंड बनाएगा तो डीएनए पॉलीमरेज का एक और काम ये है कि वो हमेशा न्यूक्लियोटाइड को ऐड करता है थ्री एंड के ऊपर। ठीक है, ये पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए अच्छे से। डीएनए पॉलीमरेज को क्या करता है, एक तो हमेशा वो क्या करेगा, नया strand five prime to three prime बनाएगा, दूसरा उसको काम करने के लिए प्राइमर की ज़रूरत पड़ती है, तीसरा वो क्या करता है, हमेशा न्यूक्लियोटाइड ऐड करता है किस एंड पे, थ्री एंड पे ऐड करेगा। तो जब अब ये हमारे पास थ्री एंड है, थ्री एंड पे आके प्राइमर लग गया, जैसे प्राइमर लगा तो डीएनए पॉलीमरेज ने सेल से, सेल के अंदर भी न्यूक्लियोटाइड्स पड़ी हुई है, तो इसने यहाँ से क्या किया, न्यूक्लियोटाइड को उठा के ऐड करना शुरू कर दिया। और हमने बोला था कि न्यूक्लियोटाइड्स क्या होती हैं, कंप्लीमेंट्री टू ईच अदर। मीनिंग अगर यहाँ पे साइटोसिन लगी है तो इसके सामने क्या लगेगी, गवानीन लगेगी। अब गवानीन है तो इसके सामने साइटोसिन लगेगी, एडिनिन है तो इसके सामने थायामीन लगेगी, थायामीन है तो इसके सामने एडिनिन लगेगी, एडिनिन है तो इसके सामने, सॉरी थायामीन है तो इसके सामने एडिनिन लगेगी, गवानीन है तो इसके सामने साइटोसिन लगेगी, इसके सामने भी साइटोसिन लगेगी। तो अब ये क्या बन गए, एक ओ स्ट्रैंड बन गया। ठीक है, अब कौन सी डायरेक्शन में बना, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम. ठीक है, अब ये इसकी क्या है, फाइव प्राइम। ठीक है, जो हमने बात की थी वो बात पूरी होगी कि डायरेक्शन हमेशा न्यू स्ट्रैंड की क्या होती है, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम होती है, और डीएनए पॉलीमरेज क्या करता है, हमेशा न्यूक्लियोटाइड को ऐड करता है थ्री एंड के ऊपर। तो अब इसने क्या किया है, थ्री एंड पे ऐड किया। और फिर हमने बात की कि डीएनए पॉलीमरेज को प्राइमर की जरूरत पड़ती है, तो प्राइमर लगा तो इसने क्या किया, साइडों से मीन के सेल से न्यूक्लियोटाइड उठा के इसके साथ लगाना शुरू कर दी। अब आ गया लैगिंग स्ट्रैंड का, ये तो बन गया लीडिंग स्ट्रैंड, मीन के कंटिन्यूस मैनर बन रहा है। आज हम लैगिंग स्ट्रैंड की बात करते हैं तो लैगिंग स्ट्रैंड में क्या हुआ, लैगिंग स्ट्रैंड में यहाँ पे कहीं ना, अब यहाँ पे फाइव प्राइम फाइव प्राइम एंड है, अब कहीं ना कहीं सेल में इसको क्या मिलेगा, थ्री प्राइम एंड मिलेगा, ठीक है। सेल में इसे कहीं ना कहीं थ्री प्राइम एंड मिलेगा, तो प्राइमर जाके वहाँ अटैच हो जाएगा। तो वहाँ पे अटैच हुआ, फॉर एग्जांपल यहाँ पे इसको थ्री एंड मिल गया, फॉर एग्जांपल यहाँ पे इसको थ्री एंड मिल गया, तो इसने वहाँ पे अटैच हो गया। अब इसने क्या करना है, डीएनए पॉलीमरेज ने उस थ्री एंड के ऊपर जाके न्यूक्लियोटाइड को ऐड करना शुरू कर देना है। तो गवानिन है, इसके सामने साइटोसिन लगेगी, साइटोसिन है तो गवानिन लगेगी, थायामीन है तो एडिनिन लगेगी, थायामीन है तो एडिनिन लगेगी। तो अब ये क्या हुआ, away from the replication fork बना, ठीक है, और दूसरा क्या बना, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम बन गया, ठीक है, एक मिनट, थ्री प्राइम, ठीक है। अगर तो ये प्रोकैरियोट्स हैं, ठीक है, जब प्रोकैरियोट्स में अगर ये replication हो रही है तो हर सौ से दो सौ न्यूक्लियोटाइड के बाद ये प्राइमर जंप करके लगेगा। फॉर एग्जांपल मैं कहती हूँ ये प्रोकैरियोट्स है तो एक प्राइमर यहाँ लगेगा, अब सौ से दो सौ न्यूक्लियोटाइड छोड़ के फिर प्राइमर लगेगा। अगर है यूकैरियोट्स, यूकैरियोट्स में ये क्या करेगा, प्राइमर जंप करेगा हज़ार से दो हज़ार न्यूक्लियोटाइड के बाद। मीन कि अगर एक यहाँ पे फ्रैगमेंट बना है तो हज़ार दो हज़ार के बाद फिर क्या बनेगा, एक फ्रैगमेंट बनेगा। तो अब ये एक प्राइमर बन गया, यूकैरियोट की बात करें तो ये एक प्राइमर बन गया, तो अब क्या होगा कि यहाँ पे हज़ार से दो हज़ार न्यूक्लियोटाइड छोड़ेंगे और फिर क्या लगेगा, आगे प्राइमर लगेगा और फिर इस तरह बनेगा, ठीक है। तो इसी तरह एक और फ्रैगमेंट यहाँ पे बन जाएगा, साइटोसिन है तो गवानिन, एडिनिन है तो थायामीन, गवानिन है तो साइटोसिन। अब ये एक और क्या बन गया, फ्रैगमेंट बन गया, ठीक है, पीसीस बन गए। तो इस तरह क्या होता है, लैगिंग स्ट्रैंड बन गया और दूसरा क्या हुआ, लीडिंग स्ट्रैंड बन गया। अब आ जाता है तीसरा फेज, टर्मिनेशन फेज। यहाँ पे क्या होनी है, स्टॉप होनी है। तो अब यहाँ पे आके कौन करेगा, टर्मिनेशन फेज में डीएनए पॉलीमरेज वन करेगा, क्योंकि जब हमने लेक्चर स्टार्ट किया था तो हमने कहा था कि डीएनए पॉलीमरेज पॉलीमरेज वन क्या करता है, हेल्प करता है टर्मिनेशन, मीनिंग कि आप उसने replication को स्टॉप करना है। अच्छा, तो डीएनए पॉलीमरेज वन क्या करता है, ये टर्मिनेशन टर्मिने टर्मिनेट करता है, मीन के replication को स्टॉप करेगा। कैसे करेगा, क्योंकि अब हमने बनाया एक लैगिंग स्ट्रैंड और एक लीडिंग स्ट्रैंड और प्राइमर भी हमने कहा था लगेगा। अब क्या हुआ, इसने क्या करना है, रिप्लेसमेंट ऑफ प्राइमर, कि प्राइमर को इसने रिमूव करना है। तो डीएनए पॉलीमरेज वन आएगा, इसने क्या किया, इस प्राइमर को हटाना है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे ड्रॉ करती हूँ, ये था, तो इसने प्राइमर को हटाया, हटाने के बाद पहले हटा दिया, ये था, इधर से भी हटा दिया, ये ये दूसरा फ्रैगमेंट, ये इसने यहाँ से यहाँ से प्राइमर को हटा दिया, रिप्लेस कर दिया, रिमूव कर दिया। तो फिर ये क्या करेगा, ये थोड़ा सा इसको एक्सटेंड करेगा, लंबा कर देगा यूं करके। अब इनके दरमियान क्या है, थोड़ा थोड़ा सा गैप प्रेजेंट है, ठीक है। यहाँ से भी इसने क्या कर दिया, प्राइमर को रिमूव कर दिया। अब इनके दरमियान में थोड़ा थोड़ा सा गैप है। अब इस गैप को फिल कौन करेगा, इस गैप को फिल करने के लिए हमारे पास एक और एंजाइम आएगा, डीएनए लाइगेज। डीएनए लाइगेज जो इन स्ट्रैंड के दरमियान जो फ्रैगमेंट के दरमियान, पीसेस के दरमियान छोटे छोटे गैप रह गए थे, उनको क्या करेगा, फिल कर देगा, ठीक है। तो डीएनए पॉलीमरेज वन बेसिकली यहाँ पे आके क्या करेगा, क्योंकि प्राइमर और जो फ्रैगमेंट्स बना था उसके दरमियान क्या थे, बॉन्डिंग थी, तो वो आके क्या करेगा, इस बॉन्डिंग को ब्रेक करेगा। जब इस बॉन्डिंग को ब्रेक करेगा तो यहाँ से प्राइमर रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, फिर डीएनए पॉलीमरेज ने उसको स्ट्रैंड को थोड़ा सा एक्सटेंड किया, खींचा, खींचने के बाद थोड़ा लंबा किया, लंबा करने के बाद फिर क्या हुआ, गैप रह गया उनके दरमियान, प्रॉपर जुड़ा नहीं है, ठीक है। अब इतना इतना सा गैप रह गया है। अब वो जो गैप फिल कौन करेगा, वो डीएनए लाइगेज आके उन फ्रैगमेंट्स को आपस में जोड़ देगा, गैप को फिल कर देगा। तो इस तरह हमारे पास क्या होगा, एक इस हमारे पास ये क्या था, पेरेंट स्ट्रैंड है, और एक हमारे पास बन जाएगा डॉटर स्ट्रैंड, ठीक है। इस तरह replication होती है। अब ये कौन सी होगी, सेमी कंजर्वेटिव मॉडल। यहाँ पे भी हमें क्लियर हो गया है कि एक पेरेंट स्ट्रैंड था और एक न्यू स्ट्रैंड बनेगा, ठीक है। मीन कि जब replication होगी तो एक पेरेंट स्ट्रैंड उसमें रहेगा और एक नया स्ट्रैंड बनेगा। होप सो आपको आज का टॉपिक समझ आ गया होगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।